खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाई और हमारे आर्नाइन टीवी को सब्सक्राइब करें नमस्कार आर्नाइन टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पूजा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे बेहदी खास कारिक्रम में नय साल में सब कुछ नया नया होता है ऐसे में देशकार की स्थितिया क्या होगी पॉलिटिक्स में परिस्थितिया क्यों मोड लेगी समाज में क्या रहेगी हलचल अर्दविवस्था और दुनिया में क्या होगी उथल पुथल, ग्रहों की क्या होगी चाल और कैसा होगा नया साल और इसे के साथ ये भी जानेंगे कि ये नया साल वाकई में हैपी न्यू येर कहलाएगा और इसे समझने की हम कोशिश करेंगे हमारे इस खास कारिक्रम के माध्यम से इसे के साथ इस खास कारिक्रव में हमारे साथ कुछ बेहादी खास महमान जोड़े हैं तो सबसे पहले उनका स्वागत कर लेते हैं टेरो कार्ड रीडर डॉक्टर वाई राखी हमारे साथ मौजूद है मैं आपका बहुत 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 वेलकम करती हूँ इसे के साथ हमारे साथ क्रिस्टल गेजर डॉक्टर रेखा जैन भी उपस्तित हैं मैं बहुत बहुत वेलकम करती हूँ और डॉक्टर रिचार शुकला जोकी जोतिशाचार है उनका भी वेलकम करती हूँ समझने की कोशिश करेंगे कि 2020 यानि कि 2020 कैसा रहने वाला है क्या कुछ परिस्थीतियां बदलनी गी पर सबसे पहले दिखाते हैं आपको हमारी बेहदी खास रिपोर्ट किसको यश किसको अब यश अर्थ व्यवस्ता में उतार चड़ा राजनिती पर क्या होगा प्रभा कौन होगा शूनिय किसे मिलेगा शिखर प्रकर्थी का क्या होगा नेचर देश का नया साल तो नया साल क्या कुछ होगा कमाल इस पे चर्चा करेंगे और जानेंगे कि वाकई ये नया साल हमारे लिए क्या कुछ लेके आने वाला है किन-किन परिस्थीतियों का हमें सामना करना पड़ेगा अलग-अलग तरीके से समझेंगे चर्चा करेंगे ये नया साल वाकई कमाल होने वाला है या नहीं इसमे चर्चा करने के मैं साथ महमान मौझूद है पर सबसे पहले चर्शा करते हैं कि भारत का भवेश कैसा रहने वाला है तो डॉक्टर डी, डॉक्टर वायराखी सबसे पहले आपसे टेरोकार्ट की माध्यम से जाना चाहेंगे कि भारत का भवेश ये 2020 में कैसा रहने वाला है आने वाले साल को सलाम और जाने वाले साल को भी सलाम देश तरक्की करेगा इस्ट और वेस्ट इंडिया ही है बेस्ट तो लाइफ के अंदर हम कुछ बहुत अच्छा पाएंगे देश का नाम होगा चीजे बहतर और बढ़िया होंगी अगला कार्ड निकला है जस्टिस का मतलब हर जगा पर भारत अपने आपको अपना परचंड फैलाएगा देश का भविशे बहुत अच्छा दिखता है लेकिन ये हमारा पास्ट का कार्ड है जैसा कि हमने देखा कुछ उपदरवी कुछ चीजें जो थी वो नेगेटिव थी लेकिन आने वाले टाइम में चीजे अच्छी होंगे और भारत के भविशे के साथ एक बात भी अच्छा ही देगा ओल देवेस जी बिल्कुल तो इसी के साथ क्रिस्टल के मादियम से भी जानते हैं कि नया साल कैसा रहने वाला है भारत का भविशे कैसा है मैं आप से जानेंगे कि भारत का भविशे 2020 में कैसा होगा सबसे पहले तो मैं आप सबको नए साल की बहुत-बहुत मुबारक बात देना चाहते हूँ दूसरी बात ये है कि जितने भी गिले शिक्वे हैं पुराने टाइम के अंदर जो भी आपकी प्रॉब्लम सी नया साल आ रहा है तो उस पिरिएट के अंदर अपनी नई उमीदे नए अफसर नई इच्छाओं के साथ में आपने आगे गुजरना है अब देखते हैं नया साल जो आनेवार 2020 जो आ रहा है वो भारत वर्ष के लिए कैसा रहेगा वो देख लेते हैं 2020 बहुत अच्छा आ रहा है लेकिन कुछ इसके अंदर इस्टार भी आ रहे हैं और कुछ जाले जैसे भी आ रहे हैं तो इंडिकेश कर रहे हैं कि प्राकतिक आपदाओं का हमें सामना करना पड़ सकता है युद के चांसिस भी बन रहे हैं विदेश के अंदर जो पैसा लग आने के भी चांसिस बन सकते हैं जी बिलकुल और इसी के साथ जोतिश के भी माधियम से जान लेते हैं कि 2020 का जो भविश है वो कैसा रहने वाला है जी मैम नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर रिचा शुकला देखे जोतिश एक गंभीर विशह है और जहां तक मेरा मानना है मैं भारत की कुंडली पर बेस्ट मेरा कोई भी जो भी वक्तब्य होगा वो भारत की कुंडली पर बेस्ट होगा जो की ब्रशब लगन की कुंडली है और इसमे एक बड़ी बात यह है कि जो नाइन्थ लॉड यानि जो भागेश है भारत के शनी वो 22 जनवरी से अपनी राशी में साड़े 28 साल बाद प्रवेश कर रहे हैं और बहुत ही बड़ी बात है कि जब भागेश भागे में होगा तो भारत का कोई क्या विगार सकता है लेकिन साथ अश्टमेश, एर्थ लॉड जुपीटर, ब्रहस्पती भी अपनी ही राशी में है देखिए जोतिश में शनी और ब्रहस्पती से जादा ताकतवर कोई भी ग्रह नहीं क्योंकि ये एक राशी में शनी 2 साल और ब्रहस्पती एक वर्ष के लिए रहता है तो इस वर्ष ब्रहस्पती अपनी राशी में है यानि की एर्थ हाउस में है और ये मान कर चलिए कि भारत के लिए थोड़ी सी जो चिंता की बात है वो ये हो सकती है कि अंडर ग्राउंड एक्टिविटीज भारत को कमजोर करने की साजिश कर सकती है चाहे वो बाहर से हो हमारी नेवरिंग कंट्रीज से हो या फिर हमारे अंदर के ही लोग हो तो भारत की सरकार को अंडर ग्राउंड एक्टिविटीज से सचेत रहने की जरूरत है लेकिन चूंकि भागेश का संचरण भागे में हो रहा है इंडिया इस शाइनिंग, इंडिया गोईंग टुशाइन कोई भी दिक्कत नहीं है अभी क्योंकि लाब के मालिक ब्रहस्पती अस्त चल रहे हैं इसलिए थोड़ा सा अर्थिवे अस्तम में मन दी और ये सब दिखाई पड़ रही है दीरे दीरी सब दूर होगा और भविशे उत्तम है जे विल्कुल तो हम भी यही उम्मीद करते हैं कि 2020 जो है हम सब भारतवाशी के लिए अच्छा हो जीवन में खुशिया लेके आए पर यडि ग्रहों की दिशा ग्रहों की चाल की बात करें राखी मैम तो ग्रहों की चाल और दिशा क्या कुछ बदलने वाली है 2020 में देखे ग्रहों की चाल और दिशा की बात की जाया तो जैसा आपको बता है कि 2020 पहले तो दो और दो दो अगर आप निमरोलाजी थोड़ी भी जानते हैं तो वो चंद्रमा का एक कारक होता है मन तो इस बार कुछ इमोशनल जादा रहेंगे आप दो दो आरे अप दो और दो क पतलब आपको आपके कर्मों के हिसाब से चीजें बहतर और बढ़िया मिलेगी मेरा मानना ये है कि इस बार उन लोगों को डर कर रहना चाहिए जो सड़क पर चलने वाली लड़की को एक अपनी प्रॉपर्टी समझ लेते हैं अपने बारे में सोच लेते हैं मुझे लगता ग्रहों की दश्याएं ये बताती हैं 25 तारीक को जब हम क्रिस्मस बना रहे थे तो मंगल ने अपना घर स्थान बदला है तो इस अग प्रॉपर्टी की या कोई आपकी प्रॉपर्टी बिक नहीं रही आप खरीद नहीं पा रहे तो वो भी चीज आपकी हो सकती है लेकिन ज सभी खुश और मधूर रहते हुए दिखाई देंगे और देश में और भी ज़्यादा स्टिक कानून बनते हुए दिख रहे हैं जी बिलकुर और यदी जोतिश के माधियम से जानना चाहें रिचा मैम तो क्या कुछ बदलाव ग्रहों के चाल में होने वाला है देखिए सब सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ब्रहस्पती और शनी अपनी बहुत ही मजबूत राशियों में हैं और इस वर्ष जो भी बच्चे पैदा होंगे भारत में भारत में क्या पूरे विश्वों में वो आप समझ लेजे शनी और ब्रहस्पती से ब्लेस्ज होने वाले हैं क् अगर किसी बच्चे के केंद्र में ये ग्रह आ जाएंगे तो महापुरुष योग बनाएंगे तो इस वक्त इस्थिती बहुत स्ट्रॉंग है और इंडिया के लिए ऐस आई सेड कि शनी भागेश है राजेश है इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है सबसे पहली बात यह कि जो एक और महत्वपूर्ण ग्रह है वो है लगन लॉड इंडिया की कुंडिली का जो लगन लॉड है वो शुक्र है और उसने अभी गोचर अपनी कुम्भ राशी में किया है यानि की राज्य के भाव में तो अब आप समझ लीजे के सरकार या देश एक उत्तम स्थिती में आने वाली है और अभी फिलाल फरवरी तक जब तक कि इसका संचरण मीन राशी में होगा जब ये उच्च चुका होगा तो अभी थोड़ा सा अन्रेस्ट है लेकिन जनवरी लास्ट से आपको ये भी दिखाई पड़ेगा कि सरकार की स्थिती भी मजबूत होगी और भारत क स्थिती भी मजबूत होगी तो शुक्र शनी और ब्रहस्पती तीनों अच्छी स्थितियों में है चिंता का तो कोई विशय बनता ही नहीं है और सबसे बड़ी बात है क्योंकि यही ग्रह आपके छटे घर का भी है इसलिए ओपोजीशन भी स्ट्रॉंग होने वाला है तो आ क्रिस्टल के माध्यन से समझना चाहें कि ग्रहों की चाल और ग्रहों में क्या कुछ परिवर्थन आने वाला है तो क्रिस्टल क्या कुछ कहता है मेरी क्रिस्टल के अंदर दिख रहा है ब्ल्यू कलर और येलो कलर ब्ल्यू कलर जैसे मेरी सख्यों ने बताया ब्ल्यू कलर शनी को इंडिकेट करता है और येलो कलर ब्रस्पत को इंडिकेट करता है तो शनी क्या है नय प्रिय है जैसा तू करम करेगा वैसा तेरे को फल और येलो कलर जिन बच्चों की शादिया नहीं हो पारी थी उन बच्चों की शादिया होने के योग बनेंगे बिजनिस अगर आगे बढ़ा आना चाते हैं तो बिजनिस के अंदर प्रोग्रेस आएगी लेकिन हा मेरे किस्टल के अंदर ये आ रहा है बिना सोचे समझे अगर पैसा लगाते हैं तो आपको नुकसान हो सकता है दूसरा ब्लू कलर भी आ रहा है और उसके साथ में एक वाइट कलर आ रहा है जो इंडिकेट कर रहा है जो बच्चे बाहर जाने का सोच रहे हैं और बहुत समय से वीजा नहीं लग पा रहा है तो वो बाहर भी जा सकते हैं तो तो कुल मिलाकर कि ग्राहों के लिए और भारत वर्ष के लिए ये साल बहुत अच्छा रहेगा लेकिन अपोजीशन पार्टियां जो इसके अंदर बीच में टिम टिम कर रही है तो वो इंडिकेट कर रही है कि जो विपक्ष की पार्टियां है वो प्रॉबलम क्रियेट कर सकती है जो पैसा डूबा वा था जो पैसा डूब चुका था उस पैसे को आने में आने के चांस लग रहे ह है इसके अंदर जी बिल्कुल आप रिचा में हम राजनीति की चर्चा कर रही थी तो जानना चाहेंगे और ये बहुत इंट्रेस्टिंग टॉक्पिक भी है कि 2020 में राजनीति का जो सफर है वो कैसा रहने वाला क्या उतार चड़ाव देखने को मिलेंगे किसके किसमत में जी की कुंडली पर मेरे पिछले सारे प्रेडिक्शन सही हुए हैं इसलिए मेरा विश्वास है कि जो डाटा मेरे पास है उनके जन्म का वो सही है तो उसके आधार पर मैं कहूंगी कि अभी जो मोदी जी हैं वो अपनी चंद्रमा की महादशा और शुकर की अंतर दशा में चल रहे हैं बात सिर्फ इतनी सी है कि इस वक्त क्योंकि उनका जो आत्वा घर मतलब जो सात्वा घर उनका विपक्ष का आता है मंगल वो बहुत स्ट्रॉंग चल रहे हैं इसलिए आपके विपक्षी थोड़े से स्ट्रॉंग है लेकिन जैसे ही मंगल मूव कर जाएंगे और अधनू में आ जाएंगे तो आप समझ लिजे कि मोदी जी का फिर से एक बार ग्राफ उपर जाएगा तो राजनीति के लिए अगर मैं कहूं तो सरकार की स्थिती मजबूत है मोदी जी को बाहर से इस साल काफी सारे एवोर्ट्स बगरा मिल सकते हैं विदेशों से लेकिन अ वर्ष यादी कोई चुनाब होते हैं तो उसमें बीजेपी का अच्छा भविश्य मुझे नहीं दिखाई पड़ता क्योंकि इस वाक्त ओपोजिशन ज्यादा स्ट्रॉंग मुझे दिखाई पड़ता है जी बिल्कुल तो राखी जी आपसे जला चाहेंगे कि क्या टैरो कोई ऐसा मैसेज दे रहा है क्या कि विपक्ष बहुत जादा एक्टिव होने वाला है या उसके स्थिती जो है वो बदलने वाली है देखे बिल्कुल टैरो के अंदर जो सरकार है उसका ये कार्ड निकल करा है दर डेविल का कार्ड है तो मैं रिच्चा जी की बात से पूरी तरह से सहमेथ हूँ और मैं इस बात को मानती हूँ कि विपक्ष इस वक्त बहुत जादा बावरफुल होगा इसमें कोई दौराए उससे भी जादा मोदी जी को बरदाश करना पड़ेगा अपनी ही पार्टी के लोग उनका विरोध करेंगे वो उनहीं की पार्टी के भारवाले तो करेंगे करेंगे विपक्ष तो करेंगा ही करेंगा या जो देश के हाला तिस वक चल रहे हैं उसे तो आप साइट दर किना लेकिन उनके आपस में ही विजेपी में विजेपी के लोगों के मतभेद होते हुए दिखाई दे रहे और ये कंडिशन मेरे हिसाब से मार्ज तक चलनी चाहिए और अगर बात की जाए कि विपक्ष की तो विपक्ष उभरकर आगे आएगा लेकिन इसके साथ सकते कोई बड़ की बात करें, बीजेपी और कॉंगरस क्या अस्थिती बदलेगी, क्या कुछ सुधार देखने को मिलेंगे? अपने ही लोग हमारे को धोकाथ के लिए आ रहे हैं तो फिर हम कैसे बस सकते हैं तो सबसे पहले मुदी जी के लिए तो यही इसके अंदर आ रहा है कि अपने लोगों के साथ में बना करके रहaining जो भी रणनेती बना रहे हैं जो भी चीजें हैं विदेश से हैं जो भी उन्होंने गड़ बंदन करना है कुछ भी करना है तो अपने ही लोगों के साथ बैट करके मिटिंग करें अगर ऐसा नहीं करते हैं तो प्रॉब्लम हो सकती असफलता उनको देखने को मिल सकती है जी बिल्कुल तो चलिए एक बर अर्द विवस्था पे भी नजर डाल लेते हैं क्योंकि बहुतों की नजर इस पे भी होगी कि टैरो क्या कुछ कहता है अर्द विवस्था पे कोई बदलाव देखने को मिलेगा जबर दस्त वाला बदलाव जिसका आप पिछले पांस साल से इंतजार कर रहे थे चाहे आपके पास नौकरी नहीं है चाहे आपका वेपार नहीं चल रहा चाहे आप एक नया घर या बंगला लेनी कोशिश कर रहे थे देखे दोनों ही देवियों पर बिजनस चलता रहा है, तो नहीं दोस्त इस वक्त आपको मेहनत करनी होगी, यह बात आप समझ लिजे कि 24 तारीक से शनी आपको आपके कर्मों का हिसाब किताब देगा, जो लोग कल आपको आपकी जमीन या प्रॉपटी रखने पर भी पैसे उधार नहीं दे रहे थे मेरा मानना ये है आज वो बिना किसी बिना किसी जिम्मेदारी के या बिना किसी प्रॉपटी को रखकर फोन करकर केंगे भाई आओ और पैसे ले जा शेर मार्केट भी उठती हुई दिखाई देगी आपको ये फर्क दिखाई देगा एक फरवरी से ठीके धीरे चलते हैं शनी ये समझिएगा लेकिन अगले ठाई साल में करजा उतरेगा लोगों का लोगों का बिजनस चलेगा मन चाही जॉब मिलेगी जैसा रेखा जी ने कहा अर्थ व्यवस्ता जितनी हम सोच रहे हैं उतनी तो नहीं लेकिन काफी हद तक आगे बढ़ेगी एक मेरे को एक गाना याद आ रहा है जब खुद से ना सुलजें तेरे उलजे हुए धन्दे भगवान के इंसाफ फिर सब छोड़ दे बन दे तो इसके अंदर यही चीज आ लगाना चाहते हैं तो आपको एजुकेशन पूरी लेनी पड़ेगी अगर आप बिजनिस लगाना चाहते हैं तो बिजनिस के लिए भी आपको जो निवेश कर रहे हैं यह देखिए कि सही तरीके का आप बिजनिस कर रहे हैं यह सही उसके इंदर इंटेंशन डाल रहे हैं स आगे चलके उनको बहुत ज़ादा नुकसान का सामना करना पड़ता है या नौकरी नहीं मिलती बिरुजगारी बहुत ज़ादा चाहे रहती है तो 2020 में बात करें तो बिरुजगारी क्या कम होगी? क्या कुछ कहता है जो देश? देखी क्या है कि ब्रहस्पती जैसा कि मैंने कहा इस देश की पत्री के लिए लाब के मालिक है यानि अर्निंग आय इंकम के मालिक है और वो क्योंकि आठवे घर में बैठे हुए और सीधे उनकी द्रश्टी कहा जा रही है वेल्थ पर दूसरे भाव पर तो आप ये समझ है 24 जनवरी से जैसे ही उदय होगा आप मानिये देश की स्थितियां बदलेंगी ये जो मंदी का मौसम है ये जरूर बदलेगा और राखी ने बिल्कुल ठीक कहा कि फरवरी ओन्वर्ड हम एक अच्छी दिशा की उम्मीद कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात जो मैं ये कहू हैं to improve the situation लेकिन यदि वो ऐसा कर देते हैं तो I am seeing a very good financial state for the country जहां तक व्यक्ति विशेश की बात है उस पर तो व्यक्ति की कुंडरी बता सकती है लेकिन हां जो trend है यानि बेरोजगारी का जो trend है या जो मंदी का जो trend है वो बदल रहा है और student unrest भी जो है वो धीरे धीरे ठीक होगा अभी मामला उल्जा इसलिए है क्योंकि wisdom ब्रहस्पति जो की बुद्धी के कारक है विजरम के कारक है अस्त हैं कोई भी कुछ सोचना समझना चाह ही नहीं रहा है जिसको जो कह दिया उसने वो माल लिया अपनी बुद्धी कोई नहीं लगा रहा है जैसे ही ब्रहस्प तो देश के बहुत सारे व्यक्ति बहुत सारे युवा सेल्फ स्पॉंसर्ड इस्टडीज को आगे बढ़ाएंगे अपनी स्किल्स को इंप्रूब करेंगे आई सी अग्रेट फूचर पॉर इंडियन यूथ चलिए तो इसे अच्छी बात क्या हो सकती है पर यदि प्राक्टिक अपदाओं की बात करें तो क्या कहता है टैरो कार्ड देखिये पहला ही कार्ड पेर पर उल्टा लटका हुआ व्यक्ति निकला है दूसरा ही कार्ड व्यक कहता है कि आपको गाड़ी वाहन भी बहुत संभल कर चलाना है जिसे अभी ग्रहन भी निकला है मैं आपको बता दू दर्शकों की 10 जन्वरी को फिर से चंदर ग्रहन है जो की इंडिया के अंदर है तो जब ग्रहन दो एक साथ बिल्कुल 10-15 दिन के अंतराल पर हो तो इसका असर कहीं न कहीं हमारे जीव जन्तों पर हमारी प्रकतिक अपदाओं पर हमारी बिमारियों पर जरूर दिखाई देता है और मैं आपको बता दू अपनी हिल्थ का आपको खुद धिहान रखना है इस बात का आपको खुद नजर करना होगा कुछ ड्रिंक करने वाले ऐसे हम जीमतें शेयर मार्केट में बहुत जादा बढ़ जाएंगी जीव जन्तुओं और जानवरों में कोई बिमारी अचानक से आ सकती है खास कर ये मुर्गा जो आप लोग खाते हैं या मुर्गी इन सब में ये बिमारियां कुछ जादा गर्मी के टाइम पर फैल सकते हैं लेकिन अगर आप पूजा करते रहें सिर्फ अपने बारे में नहीं और देश के बारे में भी सोचें शनी देव पर दिये जलाते रहें हमीशा अपनी कमाई का कुछ हिस्सा किसी को देते रहें माता पिता की सेवा करें तो ये भूमी दे भूमी हैं भगवान बड़ी इसके बाढले में पूजेश जी ने कुछा कि पर confession को साकति हुए डियुक्स प्रति कि अपने पास कुछ नहीं रखती है जैसा तु करें वैसा मैं तेरो को पलट कर सेगैं। अपने बड़ों की हम इज़त नहीं करते बच्चे जो है जबान जो है अपनी भेनों की जो लड़किया है उनकी इज़त नहीं करते है तो ये प्रकति है हमारी अगर हम प्रकती के साथ में छिर्चार करेंगे ये प्रकती को हम डिस्टर्ब करेंगे तो प्रकती भी हमारे को पलट करके डबल होकर के वार देती है तो बार आने के चांसेस हैं जैसे राखी ची ने बताया बारिश बहुत जादा होगी गर्मी बहुत जादा पड़ेगी और जिस तरीके से जिन्दिगी के अंदर जो प्रॉब्लम्स चेल रही हैं, वो प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं इसके अंदर. जे बिल्कुल, तो रिचामम यह दी बॉलिवुच की बात करें, तो बॉलिवुच नो डाउट काफी कुछ हमें देता है, काफी इंटर्टेन करता है, तो जोतिश क्या कुछ कहता है, 2020 में क्या कोई ऑसकर आने वाला है, कुछ अच्छा होने वाला है? देखे, ओसकर तो मैं नहीं देख रही हूँ, सरवोच सम्मान मनोरंजन में मैं नहीं देख रही हूँ, लेकिन यह जरूर देख रही हूँ, क्योंकि जैसा मैंने आपसे कहा, क्योंकि शुक्र उच्च के होंगे फरवरी में, और जो भी है, तो आपकी जो भी ग्लैमर वो नई हाइट्स को जरूर चुएगा ठीक है और सबसे बड़ी बात ये कि क्यों क्योंकि ये जो आपका शुक्र जो आपकी देश के लिए लगन का मालिक है वही रोग का भी मालिक है तो ये भी मान कर चलिए कि ग्लेमर वर्ल्ड का कोई बड़ा सितारा इस वक्त सेहत की गंभीर इस्थितियों से गुजर सकता है इस वर्ष और बॉलिवुट को कोई नुकसान भी हो सकता है कोई बड़ी हस्ती तो स्वास्त की द्रश्टी से बॉलिवुट के लिए बहुत अच्छा संकेत नहीं है लेकिन जहां तक मरोरंजन का सवाल है नई कुछ हुएगा नए नए एक्सपेरिमेंट्स होंगे और जो इस्त्रियां है यानी लेडी पावर उसको भी बहुत बल मिलेगा फीमेल ओरियंटेट फिल्म्स बनेंगी इस गोईंग टो बी अगुड यर फॉर फीमेल्स जी विल्कुल रिचा विम गेदी कुछ टॉप स्ट जीरो दो जीरो तो आप ये मान कर चलिए कि उनके लिए मामला आप एंड डाउन आप एंड डाउन का है मैंने जैसा कि कहा मेरा हिंट उनकी तरफ ही था सेहत का मामला अमिताब जी के लिए ये साल अच्छे नहीं रहने वाला है और क्योंकि वो बहुत इमोशनल उससे लेकिन हाँ वो जिन फिल्मों में काम वगरा कर रहा हैं वो हिट हो जाएंगी जी बिलकुल उनकी सारी फिल्में हिट भी होती है अदली जो भी नई भी कर रहे है वो पिक्चर हिट हूंगी लेकिन उनको कहीं न कहीं चंद्रमा थोड़ा विछलित रखेगा और इनकी सेहत इस बर्ष अच्छी नहीं रहेगी इस बिल्कुल सही कहा रिचा जी नहीं ये मैं मानती हूँ दूसरी बात ये की रिचा जी की एक बात से मैं पूरी तरह से सहमत हूँ ये दिकिए वीनस का काड है तो महिलाएं कुछ नए उभरते वहे कलाकार हमें दिखेंगे जो सोचा नहीं ता महां तक पहुँच जाएंगे कुछ दस-दस साल से महनत कर रहे हैं लेकिन अपनी जगा कायम नहीं कर पा रही थी वो महिलाएं कुछ जरूर होगा लेकिन इसके सिवा कई ऐसे कलाकार हैं जिनकी आपस में लडाई की भी चीज़े सामने आएंगी और सलमान खान के लिए ये साल कुछ खास अच्छा नहीं है जी बिलकुल रिखा मैं आपसे भी जाना चाहेंगे कि बॉलिवुड का सफर कैसा रहेगा पर यदि रिशनल की भी बात करूंगी मैं जैसे टॉलिवुड बहुत ज़ादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है भोचपुरी इंडस्ट्री भी बहुत ज़ादा बढ़ लिए तो क्रिस्टल क्या कुछ कहता है इसके अंदर जो दिख रहा है बर्ड दिख रहे हैं तो बर्ड जब दिखते हैं तो इंडिकेट करते हैं हाइट को बर्ड हमेशा उड़ता है तो हमारे को येश मिलता है दूसरा इसके अंदर जो दिख रहा है नीचे जो है प्लेइन मिट्टी दिखाई दे रही है तो हमिताप की बात अगर करते हैं अप उनके अंदर प्रतिबा तो है लेकिन हेल्ट उनका साथ नहीं दे पाएगी जिसके वज़े से जो वो अपनी लाइफ के अंदर feel होकर के उनके लिए problem create कर सकती है एक चीज़ और आ रही है कि भाहर के जितने Hollywood ये तो Bollywood है Hollywood actors जो है वो हमारी Bollywood के अंदर आकर के invest भी कर सकते हैं और वहां पर acting भी कर सकते हैं दूसरा इसके अंदर जो रिचा जी ने बोला राखी जी ने बोला कि ladies oriented चीज़ें हमारी film industry के अंदर ladies को जादा प्रमोट किया जाएगा जो लड़कियां बहुत समय से acting के लिए या फिल्मों में काम करने के लिए बॉम्बे गई हैं लेकिन नहीं हो पाया तो उनके लिए ये समय जो है बहुत अच्छा रहेगा 2020 एक बात और जोना चाहूंगी किसी मतलब किसी female महिला की तबियत भी इस industry से जुड़ी बहुत ज्यादा खराब हो सकती है और उसको लेके दुखित ख़बर भी आ सकती है ये चीज मैं भी आपको बोलना चाहूंगी कि जो इस crystal के अंदर वो मैं बोलना नहीं चाहरे थी लेकिन राखी जी आपने जैसे बताया मैं आपको वही बता रही हूं कि जो इसके अंदर आ रहे है जो लाई से पहले किसी बड़े अभीनेता या बड़ी अभीनेतरी की health बह या कुछ हलचल देखने को मिलेगे कोई awards भारत के नाम आएगा क्या बिल्कुल बहुत अच्छा प्रश्न है और देखे third house sports इस वक्त चंद्रमा अपनी महाराशी में मतलब अपनी चंद्रमा की महादशा चल रही है भारत के तीसरे घर के मालिक है तीसरे घर में विराजमान है शनी फिजिकल एक्टिविटीज का बहुत बड़ा कारग्रह इस वक्त उनके साथ ही रहेगा और उनके साथ इस वक्त गोचर करेगा उनकी अंतरदशा चलेगी तो आप समझ लीजे इस sports के लिए अच्छा साल है जरूर कुछ awards आएंगे कुछ winning teams होंगी इंडिया में चाह देता है यह I think मेरा suggestion होगा sports के लोगों के लिए कि पैरों से जो चीजे खेली जाती है football सबसे बड़ी है इस बार football पे ध्यान दीजे आप बड़ा कपला सकते हैं क्योंकि शनी की अंतरदशा है शनी भी भारत की कुंडली में तीसरे ही घर में बैठे हुए है और भागी को द बड़े awards आते हैं तो no doubt उस पर top players का हाथ होता है तो top players की बात करो यह दी cricket में विराट को लिए की life कैसी होने वाली है 2020 यह दी धोनी की बात करें तो इन लोगों जो top celebrities हैं इनके बारे में एक बर बताईए धोनी का graph देखे धोनी तो सब के दिल के राजा है मेरे भी favorite है तो धोनी तो it's always धोनी क्योंकि अगर अब बुरा निकले भी card से तो सच बोलने का दिल नहीं करता लेकिन धोनी के लिए it is not very good year मैं आपको symbol सी बात बता हूँ विराट के लिए साल बहुत अच्छा है और हो सकता है विराट और बी अलग personal life की कुछ good news आपको दें विराट को कि देश का नाम इस बार बच्चे जरूर करेंगे आज मैं आपको एक indicate करती हूँ बहुत सी माएं ऐसे हैं जिनका सपना है कि उनके बच्चे किरकेट में जाएं और वो सवाल करती हम से phone करके कि हम करें कोशिश करें तो मैं आपको बताऊंगी आप तुरंत 30 जनवरी से इसी तरफ रुक करिए और आपके बच्चे जो उभरते हुए कलाकार हैं और खेलों में आगे आना चाहते हैं उन्हें आगे लेकर आएं देश बहुत नाम रोशन करेगा बहुत से मैडल्स लेकर आएगा बहुत से अवार्ड लेकर आएगा और बहुत सी नई चीज़े होंगी खास कर IPL जो गेम होते हैं उसमें आपको इस बार बस ये समझे पल्ला इधर से उधर और इधर से उधर जाता हुआ दिखाई देगा जी बिल्कुल तो रेखा मैं आप से जाना चाहूंगी कि यदि वुमिन्स प्लेयर की बात करें तो उनका लाइफ जो है 2020 का कैसा रहेगा उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा और इसके अंदर आब भी रहा है कि फलार भी दिख रहे हैं फलार हमारे घर में जब हम लगाते हैं उपर लगाते हैं नीचे बिचाते हैं तो कोई सालिब्रेशन होती है जैसे अब भी राकी जी और रिचार जी ने बताया मेरे को तो यहां पर अवार्ड के साथ में विराड जी के घर में कोई ननना मुनना आतावा दिखाई दे रहा है जो एक सालिब्रेशन हो रही है दूसरा अवार्ड के भी चांसिस बन रहे हैं लेडीज जो है वो बहुत आगे जाएंगी जैसे रिचार जी ने बोला कि पाउं संबंद चाहिए आपकी लाइफ के अंदर वो उनकी मा भी हो सकती है उनके पिता भी हो सकते है उनके गुरू भी हो सकते है जितनी लगन और द्रड निश्टा के साथ में अगर आप काम करेंगे तो आपको सफलता 101 पसंद मिलेगी और अवार्ड तो इसके अंदर आई रहा है एक बा जोप जूटा होगा लेकिन उसकी बदनामी होगी और वो किसी भी स्पोर्ट में ऐसा हो सकता है क्योंकि शनी कारक हैं तो कहीं न कहीं बहुत से खुलासे जो है खेलों को लेकर जरूर होगे जी बिल्कुल रिजा जी आपने राशनिती के सफर में मोदी जी के बार में बताया पर यदि राज्यों की राशनिती की चर्शा करे तो योपी स्टेट को हम नहीं भूल सकते तो योगी जी का 2020 कैसा रहेगा जोतिश के माद्या से योगी जी की जर्म पत्रिका मेरे पास किसी कारणों से नहीं है और मुझे मिल भी नहीं पाई है गूगल पर I have searched for his birth records लेकिन मुझे नहीं मिल पाए तो मैं बहुत जिसको आप कहते हैं कि authenticity से इसका answer नहीं दे पाऊंगी क्योंकि head का जो मतलब जर्म मेरे पास देखिए मैं कोई भी यहाँ पर प्रोपोगेंडा नहीं करती हूँ जोतिश मेरे लिए बहुत ही गंभीर विशह है जितना सही birth data होगा उतने सही predictions होगे लेकिन इतना जरूर कह सकती हूँ कि मैंने अप आने वाले तीन महीने थोड़े से भारी है यदि आप अपनी social image को नहीं ध्यान देंगे तो वो टार्निश हो जाएगी फिर चाहें वो योगी हो ममता हो अखिलेश हो कोई भी हो तो जो भी चीफ है चाहें वो पार्टी चीफ है चाहें वो ओफिस का चीफ है जो भी है तो च उसके लिए मुश्किल आ सकती है तो आपको बहुत जादा और युवा समवेदनाओं को यदि योगी जी नहीं समझेंगे तो बहुत मुश्किल होगा और राहू इंडिया की लग्न में विराजमान है तो आप मान कर चलिए कि इस वक्त आपको बहुत ही केरफुली अपने cards play करने है क्योंकि राहू रिप्रेजेंट करता है other religion को Muslims को तो आप ध्यान करके चलिए और इस वक्त राहू की स्थिती बहुत strong है जोर्याक में तो आप उनसे related जो भी फैसले लेते हैं सोच समझ कर लीजे आपके लिए भारी पढ़ सकते हैं राखे जी पर्टिकॉल राजमेताओं की बात नहीं करेंगे राजों की पर राजों की बात करे यूपी जहार खंट तो कोई राजों की स्थिती बदलने वाली है क्या 2020 में यूपी में बहुत से बदलाफ होंगे जैसे योगी जी कर भी रहें योगी जी के लिए बात बोलूँगी मुझे योगी जी के अंदर अपने कार्ट के अंदर फ्यूचर का पीएम नजर आते हैं और उनके अंदर वो जिद बहुत है एक्चुली वो युवाओं जैसा काम क बोतिश को लेकर बोल दीजिए आप या आप ये बोल दीजिए कि वहां पढ़ाई को लेकर कॉलिज को लेकर हॉस्पिटल्स को लेकर यूपी में मुझे बहुत कुछ अच्छा दिखाई देता है उत्राखंट की अगर बात की जाए तो वहां पर मुझे अभी कुछ प्रॉ उठ जो है किस रस्ते राइट उठ बैठने वाला है कि लेफ्ट उठ बैठने वाला है तो ये भी एक बहुत बड़ा मुद्धा राजनीती के अंदर दिल्ली इलेक्शन्स बनने वाले हैं जहां बहुत से खुला से आपको दिखाई देंगे जी बिल्कुल रेखा जी आपस बहुत आस्ता है लेकिन जो मुस्लिम वर्क है वो उनके फैंसलों से खुश नहीं है तो हमारे को दोनों पार्टियों को दोनों चीजों को हर धरम को मिला कर कि अगर हम चलेंगे तो हमारे को जरूर कामियाबी मिलेगी दूसरा जो इसके अंदर दिख रहा है उनकी हेल्थ संबंदित कुछ प्रॉब्लम आ सकती है मानसिग या शारिरीक संबंदित प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि जो सामने जो वो कहना चाह रहे हैं जो अपने वर्ड कैद देना चाह रहे हैं दूसरे को मैसिज देना चाह रहे हैं लेकिन सामने वाला नहीं समझ रहा है तो उस चीज का उनको सामना करना पड़ सकता है जी बिल्कुल तो 2020 का हम वेलकम कर रहे हैं पर हमारे जीवन में कई उतार चड़ा हमें देखने को मिलते हैं तो कुछ चोटे-चोटे उपाए भी आपसे जाना चाहेंगे क्योंकि यही चोटे-चोटे उपाए हमारे जीवन को बदल सकते हैं तो टैरो क्या कुछ कहता है उपाए के लिए? देखिए मैं सिर्फ दो उपाए बताओं जै क्योंकि 20-20 है तो वो भी 2 है और मैं आपको एक चंदरमा का उपाए बताओंगी, एक रहू का उपाए बताओंगी और नहीं काओंगी कोई अंगूठी पैनलो, नहीं काओंगी कोई हवन करलो मेरे हाथ में इस वक्त आप यह पाणी का गिलास देख रहे हैं उसे पानी प्रस्तुत करने से पहले पूछ लीजे भाईसा पानी पीना है और उसे हाथ जोड कर रिक्वेस्ट कीजे कि पानी पूरा पिये आदा ग्लास पानी दीजे पानी अगर बरबात करेंगे तो चंद्रमा इमोशन्स आपके खराब होंगे दूसरा एक उपाय अगर अपने जाने के बाद भी जिन्दा रहना है और सच में आने वाली जनरेशन को कुछ भी देना है तो अपने जनम दिन अपनी एनिवर्सरी अपने बच्चे के जनम दिन अपने किसी भी स्पेशल डे पर पाँच पेड़ लगाए अगर आपने इमेदारी भी निभाएंगे और अपने राहू को भी अच्छा कर लेंगे जो 2020 का मुख्य कारक है बस यही दो उपाई करने को बताऊंगी इससे आप देश के एक अच्छे नागरिक भी बनेंगे इमांदार भी बनेंगे और 2020 को भी कहेंगे वेलकम वेरी कुट जी विलकुल तो रेखा में मैं आपसे भी कुछ उपाई जाना चाहेंगे मैं उपाई तुम्हें आपको ज़रू बताऊंगी लेकिन एक मॉटिवेशनल आपको एक सला दे सकती हूं कि 2020 आ रहा है तो दो दो और इमोशनल तो कुछ बच्चे जो हैं जो बहुत डिस्टरब रहते हैं इमोशनल बहुत जादा रहते हैं जिसके वज़े से वो उनकी टे अगर आप इस तरीके के पांच बार बोलेंगे और रात को सुने से पहले हमेशा धन्यवाद कहेंगे कि इश्वर ने आपको बैट दिया है खाना दिया है मा दिया है बाप दिया है जब तक हम ग्रैटिटूड नहीं करेंगे तब तक हम कुछ प्राप नहीं कर सकतें तो मैं आप एक नियम बना लिजिए कि हमारे को सुबह उठकर के हमीशा धन्यवाद करना अपने आपको प्रेस करना है और अगर हम अपना सम्मान नहीं करेंगे तो हम दूसरे का सम्मान नहीं कर सकतें जी बिलकुल रिचा जी आपसे भी जानना चाहेंगे उपाए बिलकुल बहु करना है आपने जैसा कर एज यू सो सो शेल यू रीप जैसा बोएंगे वैसा ही काटेंगे कुछ भी उपाय कर लीजिए दंडादिकारी दंड देने पर आमादा है धर्म के साथ हैं आप धर्म के विरुद्ध चलेंगे आपको दंड अवश्य मिलेगा कोई भी उपाय आप करे इस इन धाई सालों में उपाय काम नहीं करेंगे एक ही उपाय काम करेगा कि कर्म अच्छे कीजिए शनी केवल करुणा दया से ही पिघलते हैं और किसी से नहीं पिघलते हैं जहां तक एक और हिंट दूंगी आपको कि जिस व्यक्ति की भी कुंडली में आप सभी के लिए है चंद्रमा और शनी का कोई भी संयोग बन रहा है तो उन लोगों के लिए थोड़ा सा मानसिक अवसाद का समय रह सकता है और अगर किसी के में ये योग है तो मैं उनके लिए एक उपाय बताऊंगी कि आप दूद और पानी की बराबर मात्र लेकर सेटरडे और मंडे शनिव और समवार को शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाएं क्योंकि इस वक्त देश में चंद्रमा और शनी की महादशा और अंतरदशा चल रही है तो अवसाद बहुत लोगों में देखने को मिलेगा बाकी और नॉमल लोगों के लिए अच्छा कीजिए अच्छा पाईए किसी पाई की आवश्यक्ता नहीं पड़ती तो मैं उसी इस सिध्धान पर जीवन भर चली हूं और आपको चलाना चाहती हूं तो कर्म अच्छे कीजिए धाई साल आपके बस वह वह हो जाएगी यह बात तो आपने बहुत अच्छी कही पर कई बार हमें सावधानिया भी बरतनी पड़ती है तो कोई सावधानी के लिए कोई टिप्स देना चाहेंगे आपको दिखें लीगल मैटर्स में अगर आप सब के लिए हैं अगर आपने कुछ छुपाया है गलत केस लड़ रहे हैं इन धाई सालों में जरूर हारेंगे कोई चीज छुपा रहे हैं कोई चीज अंडर्ग्राउंड कर रहे हैं चाहे वो पैसा है चाहे वो कुछ भी है सामने आएगा आप पनिश होँगे तो सावधानी यही है कि लौ से मत खेलें पैसे से मत खेलें इस साल अंडरग्राउंड एक्टिविटीज बंद कर दीजिए जितना सही रास्ता जितना सात्विक रास्ता इन धाई सालों में आप सब अपनाएंगे आपके लिए सर्व शेष्ट होगा सावधानी लौ और फाइनेंस में रखने की बहुत जरूरत है आप देखेंगे 2020 में कई एंटी लौ जो केसे चल रहे थे पैंडिंग थे उनका जज्जमेंट आएगा और सही यानि जो धर्म सम्मत होगा वो जज्जमेंट जरूर आएगा जी तो आपसे भी जाना चाहेंगे राखी मैम की क्या क्या सावधानी हमारे दर्शकों को बरितने के लिए आप कहेंगे देखिए सावधानी के लिए तो मैं एकी बात कहूंगी मनुष्य जो है वो गलतियों का पुतला है सब कोई है नी संसार में जो गलती ना करे या जिससे गलती ना हो खूब गलतियां कीजे जो गलतियां हो गई एटलीस ये सोचिए कि आगे मुझसे सेम गलती ना हो एटलीस गलती हो गयी आपसे भी मेरे प्रती कोई गलती हो गया तो बहुत अच्छा शफ नंग्रेज चोड़ गया है सौरी हां जोड़िये माफी मांग ये अपनी गलती पर शर्मिंदा होए किसी के सामने मत होईए शीशे के सामने खडे कर होकर हो लीजे यकीन उस दिन आपके 80 प् कर रहे हैं तो फिर इसको मल्टी पर करते चले जाएगा डबल पर डबल प्लस करते चले जाएगा पता नहीं शनी कितना डंदेंगे क्योंकि ये बात निश्चित है कि अगले पांच साल धाई साल ले अगले पांच साल बहुत शनी नचाने वाले हैं जी बिलकुल तो रेखा क्या हमारे दर्शकों को उपाए तो आपने बता दिया सामधानी के लिए क्या कुछ कहना चाहिए जो भी आपके घर के अंदर नौकर हैं या जो रोट पर गरीब हैं जो बिकारी हैं वो शनी के सताय हुए हैं तो आपने अपने घर के नौकर हैं या आपकी फैक्टी के नौ करें उनके साथ में कभी भी जातिती ना करें उनकी जो प्रॉब्लम है उनको सुनें उनकी सहायता करें कहते हैं अगर आप घर का नौकर बिमार है या घर के नौकर को कोई प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम को आप सौल्व करिए तो शनी आपको खुश रखेगा और शनी आ मावापों की help नहीं करते हैं, जो बच्चे बुजर्गों की रक्षा नहीं करते हैं, मैं टीवी पे देखते हूं कि मावापों को छोड़ करके भार चले जाते हैं, कभी अपने मावापों की सेहत का ध्यान नहीं रखते हैं, कभी पूछते नहीं हैं, तो मैं उनसे request करती हूं कि आपके माबाप हैं आपके माबाप हैं और उन्होंने ही आपको जनम दिया है कल को आप भी बुज़ूर्ग बनेंगे तो आप अपने माबापों की रक्षा करें उनके पाउं जरूर चुएं क्योंकि उनके हातों में वो पावर है कि आपकी किस्मत में अगर कुछ भी गलत ह तो उनके हातों में वो पावर है वो गलत को भी सही कर सकते हैं इसा रहने वाला है यही कुछ ऐसे माध्यम होते हैं जिन से हम अपनी फ्यूचर को समझ सकते हैं फिलाल हमारे इस खास कारिकर में इतना ही मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार